ममी ममी गांदी जी के सर पर बाल क्यों नहीं थे बेटा क्योंकि वो ना हमेशा सच बोलते थे अच्छा अब समझ में आया कि तुम लेडिस के बाल इतने लंबे की होते हैं और यही होता रहा है मिलोड तारीक पर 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 त कर ले ले कर ले कर ले कर ले Candle 서ुट हेलो जदी आउढ मुझे उठाले और फेक दे परोसन के बाहों में मैडम परसों से कुछ नहीं खाया बगवार के नाम पर एक रुपया दे दो तुम्हें सरम नहीं आती ते जबान हैंसम खुच्चूरत हटे तगले होके तुम भिक मानते हो जबान हैंसम खुच्चूरत? मैडम फिर रुपया थोड़े एक चुपमाई दे दो तुनो जी एक बात बताओ दामाद की ससुराल में इतने एकज़त क्यों की जाती है? अरे बाईया क्योंकि ससुराल वालों को पता होता है कि हमारे घर के तूफान को इसी महान आदमी ने समाल रखा है बताओ आप बड़े होकर क्या करोगे? सर शादी करूंगा नहीं, मेरा मतलब है बड़े होकर क्या बनोगे? दुला बनूँगा अरे, I'm in to say, तुम बड़े होकर क्या हासिल करना चाहोगे? सर दुलन अबे, मतलब बड़े होकर मम्मी बापा के लिए क्या करोगे? बहु लाओंगा और क्या? हराम खोर तेरे माबाब तुझसे क्या चाहते? पोता ए भगवान आरे, जिन्दगी का मकसद क्या है? हम दो, हमरे दो अबे, तु बैट बैट वरना चड़े निकाल के फटके मारूंगा सर गलती मेरी है, आप क्यों चड़े? एक बार पती पतनी की जोरदा लड़ाई हुई पती ने तंग आकर अपनी सास को फोन किया सुनिये सासू जी, आपका ये प्रोडेक्ट मेरे मुताबिक नहीं चल रहा है मैं इसे लोटा कर आप से बदलने की डिमांड करता हूँ सुनिये दमाजी, आपके प्रोड़क्ट की वरंटी खतम हो चुकी है रिफंड या एक्सचेंज की ऐसी कोई पॉलिसी नहीं है प्रोड़क्ट की पोफोर्मेंस बहतर करने के लिए बालों से पकड़ कर दिन में दो दफा धुलाई करे अब वैसे भी कंपणी ने नया प्रोड़क्ट बनाना बंद कर दिया है अरे भाई साब ये क्या कर रहे हूँ अरे बैन जी मैं अपनी बीवी के कपड़े धो रहा हूँ मेरे भी कपड़े धो तो कितने रुपए लोग है अरे बैन जी रुपए के कोई बात नहीं जो बीवी देती है वही आप भी दे देना